Hello friends, welcome to our YouTube channel Vcan Doo. तो आज हम एक ऐसा टॉपिक लेके आए हैं जिसके बारे में हमें जब पता चला तो हम बहुत एक्साइटेड हो गए। हमने इसकी डिटेल रिसर्च करी और रिसर्च करने के बाद ऐसा लगा कि इसकी एक वीडियो बना के हमने हमारे चैनल के ऊपर अपलोड करनी चाहिए। तो ये वीडियो जो बन रही है ये बन रही है mobile petrol pump. Petrol pump तो आपने सुना ही होगा, लेकिन mobile petrol pump क्या चीज़ है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हमारी जो वीडियो है ये बनने वाली है mobile petrol pump के ऊपर और इसमें बहुत सारे, अ, इसके टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे, जैसे मोबाइल पर petrol pump होता क्या है, इसके एडवांटेजेस क्या है, इसके डिसएडवांटेजेस क्या है, कितना इनकम आपको इसमें मिल सकता है, आपको कितना एक्सपेंस इसमें लग सकता है, आप कितना खर्चा कर सकते हो, अ, अमाउंट, उसके बाद आप इसे कहाँ बेच सकते हो और इसकी लाइफ क्या है, ये कितना टाइम तक आप चला सकते हो, इसका फास्ट ग्रोइंग इनकम है या स्लो ग्रोइंग इनकम है। तो ये सब टॉपिक्स की हम बात करने वाले हैं। तो आप हमारे वीडियो पे बने रहे और जो भी इंसान या जो भी, अ, हमारा इस वीडियो को देख रहा है उससे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ये वीडियोस दूसरों तक भी पहुंचाएं कि उसे भी इसकी थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन मिल सके। तो आइए हम शुरू करते हैं आज का हमारा topic on mobile petrol pump. Hello friends, सबसे पहले mobile petrol pump है क्या? नॉर्मल petrol pump वो जो आप नॉर्मली देखते हो, जहां हमें हमारी बाइक, कार या व्हीकल लेके जाना पड़ता है और हमें पेट्रोल वहां पे भरना पड़ता है। ये हो गया हमारा सादा petrol pump. Mobile petrol pump क्या, ये एक ऐसा petrol pump है जो आप कस्टमर के डोर तक लेके जा सकते हो। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मैं कस्टमर हूं, मुझे पेट्रोल या डीजल चाहिए, तो मैं आपके petrol pump में कॉल करूंगा और आप पेट्रोल लेके हमारे यहां पे आएंगे आपकी व्हीकल में लेके, तो उसे कहा जाता है petrol pump. आप कस्टमर के डोर स्टेप तक के petrol pump पहुंचा सकते हो जहां भी उसकी गाड़ी है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप, अ, कहीं कंपनी में, अ, आपकी कोई कंपनी है या आप एमआईडीसी में कहीं कंपनी आपकी फैक्ट्री है, कंपनी है, आप वहां काम कर रहे हो, लाइट चली गई, अब आपका डीजल जनरेटर है, आपको डीजल चाहिए, तो आपको कैन लेके डीजल petrol pump तक जाना पड़ेगा, वहां से डीजल लाना पड़ेगा। तो बेस्ट ऑप्शन है आप mobile petrol pump को कॉल कीजिए, वो आपको डीजल आपके डोर स्टेप तक लाके दे देगा। तो ये होता है mobile petrol pump. तो इसके बारे में हम पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम इसके एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो सबसे पहला एडवांटेजेस का ये है कि इसमें आपको इन्वेस्टमेंट बहुत कम लगेगा। जहां बड़ा petrol pump ओपन करना है तो वहां पे आपको डेढ़ से दो करोड़ का इन्वेस्टमेंट लगता है।
हाईवे के पास में ज़मीन लगती है, उसके लिए टेंडर आपको भरना पड़ता है, बहुत सारे प्रोसीजर है, लाइसेंस है, टीम है, आपके सब सर्विसमैन ये वो सब खड़े करना पड़ता है, उसमें कॉस्टिंग बहुत जाती है। इसके अंदर आपका कॉस्टिंग बहुत कम होता है। सबसे पहला तो डिफरेंस यही है। और दूसरा कि इसमें आप कोई भी कॉमन इंसान भी petrol pump के लिए अप्लाई कर सकता है। जो बड़ा petrol pump आता है उसके अंदर रिस्क भी बहुत रहता है, पर ये छोटा mobile petrol pump जो है इसमें रिस्क बहुत कम रहता है। तो ये दोनों में मेन सबसे बड़ा एडवांटेज देखा जाए तो पैसों का ही है। बड़े petrol pump ओपन करने में हमें डेढ़ से दो करोड़ खर्चा आता है और mobile petrol pump खरीद स्टार्ट करने के लिए हमें बहुत कम इनकम लगेगा, बहुत कम अमाउंट लगेगा, जो मैं आपको अभी आगे चल के बताने वाला हूं। तो ये हो गया इनका मेन डिफरेंस। अब दूसरी बात है, आपने mobile petrol pump खरीद लिया, आपने mobile petrol pump बना लिया, अब आप आपका जो पेट्रोल है या डीजल है उसे बेचोगे कहाँ? तो देखिए, हमें कस्टमर सबसे पहले बनाने पड़ेंगे। जैसा आप इंडस्ट्रियल एरिया में जाके आपके कस्टमर बना सकते हो, कोई इंडस्ट्री है उन्हें डीजल लगता है, पेट्रोल लगता है, आप उन तक पहुंचा सकते हो पेट्रोल या डीजल। कोल्ड स्टोरेज वाले हैं उन्हें भी जनरेटर की ज़रूरत पड़ती है, बार बार लाइट जाती है, लाइट का प्रॉब्लम बहुत चलता है हमारे इंडिया में, तो उनको भी जनरेटर की प्रॉब्लम लगती है, जनरेटर लगता ही है। आप उनके जनरेटर के लिए भी आप उन्हें डीजल आपके mobile petrol pump में पहुंचा सकते हो। बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हो गए, उन्हें भी जनरेटर लगता है, आप वहां भी डीजल पहुंचा सकते हो। एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स है, उन्हें भी आप दे सकते हो। कंस्ट्रक्शन साइट्स है, कंस्ट्रक्शन साइट्स के ऊपर भी डीजल पेट्रोल लगता है। एमआईडीसी एरिया है, एनआईडीसी एरिया है, ट्रांसपोर्ट एरिया है, टूर एंड ट्रैवल्स वाले हैं, कहीं भी आप, आज तो ऐसा है कि हर जगह हमें डीजल और पेट्रोल की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। आपने कई 10 से 15 आपके कस्टमर फिक्स कर लिए, आपका दिन का 3 से 4 हजार पेट्रोल कहीं नहीं गया, डीजल कहीं नहीं गया, आप आराम से बेच सकते हो और इनकम जनरेट कर सकते हो। इनकम का इसमें ऐसा है कि पर डीजल, एक डीजल, एक लीटर डीजल के पीछे आपको डेढ़ से दो रुपया तक छूटता है, एक डीजल, एक लीटर डीजल के पीछे। तो ये वैन जो आती है, जो mobile petrol pump आता है, ये तीन इसमें आती है, एक तीन हजार लीटर में आता है, एक चार हजार लीटर में आता है और एक छह हजार लीटर में आता है। तो अगर आप तीन हजार की लीटर की अगर आप petrol pump लेते हो, mobile petrol pump, तो हमने एक ऑन एन एवरेज कैलकुलेट किया है कि तीन हजार लीटर डीजल अगर आप दिन में भी आ, सर्विस दे सकते हो तीन हजार लीटर की, तो उसको मल्टीप्लाई अगर हम करें दो रुपये से, तो वो छह हजार रुपये आपको एट ए टाइम दे देती है। मतलब तीन हजार लीटर अगर आपका दिन में बिकता है डीजल, तो आपको छह हजार रुपये दिन का इनकम मिलता है।
उसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए थर्टी से, तो एक लाख अस्सी हजार रुपये साल महीने का आप कमा सकते हो, साल का नहीं महीने का कमा सकते हो। अगर तीन हजार लीटर की टाकी आपने लिया, MOBILE PETROL PUMP स्टार्ट किया, तो बहुत अच्छा इनकम जनरेट है। और मैं बोलता हूं कि आप आसानी से तीन हजार लीटर दिन का बेच ही सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कुछ दस बारह ट्रक वालों को अपना कस्टमर बना लिया, एक ट्रक के अंदर चार हजार चार सौ लीटर से लेके तो आठ सौ लीटर तक के डीजल लगता है, तो ऐसे ही आपने दस बारह भी बना लेते हो कस्टमर आपके, तो तीन हजार मैं बोलता हूं बहुत कम चीज है। आपको दिन का कम से कम बारह एक हजार लीटर आराम से आप बेच सकते हो। तो आप सोच लीजिए दिन का आप कितना इनकम जनरेट कर सकते हो। प्लस आप सर्विस चार्जेस लगा सकते हो अगर आपको लगाना है, या अगर आप ऐसे ही कमा ले रहे हो अच्छा तो कोई सर्विस चार्ज की जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट उनको डीजल भी बेच सकते हो। तो ये हो गया उसका इनकम। अब बात आती है अमाउंट हमें कितना इन्वेस्ट करना है। तो जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें तीन सेट रहते हैं, एक आता है तीन हजार लीटर का, एक आता है चार हजार लीटर का और एक आता है छह हजार लीटर का। तो तीन हजार लीटर का जो है वो स्टार्ट होता है अठारह लाख से, चार हजार लीटर वाला स्टार्ट होता है पच्चीस लाख से और छह हजार लीटर वाला MOBILE PETROL PUMP स्टार्ट होता है बाईस लाख से, पच्चीस लाख से, पच्चीस से तीस लाख पे। तो कुछ इनका रेंज है ऐसा, मतलब आप मिनिमम अठारह लाख से भी आपका इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। अब बहुत से लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं कि हमारे पास इतना इन्वेस्टमेंट नहीं है पर हमें MOBILE PETROL PUMP स्टार्ट करने में इंटरेस्ट है, तो उनके लिए भी गुड न्यूज है। अगर आपके पास में इनिशियली तीन से पांच लाख भी इन्वेस्टमेंट लगाने की ताकत है तो भी आप MOBILE PETROL PUMP स्टार्ट कर सकते हो। बहुत सारी ऐसी कंपनीज है जो MOBILE PETROL PUMP के लिए आपको लोन भी देती है, गवर्नमेंट की तरफ से भी फंडिंग इसमें है, आप लोन के ऊपर भी काम कर सकते हो, जिसके अंदर आपके पास अगर तीन से चार लाख रुपये हो तो बाकी का आपको गवर्नमेंट की तरफ से लोन भी प्रोवाइड करा के देते हैं। आप यहाँ इनकम कीजिए और उनका मंथली आप लोन ईएमआई फेर सकते हो। तो अगर आपके पास तीन से चार लाख भी हो मंथली, तीन से चार लाख भी आपके पास में अमाउंट हो तो भी आप MOBILE PETROL PUMP स्टार्ट कर सकते हो। ईएमआई देने के बाद भी आपके पास बहुत अच्छा इनकम बचता है। तो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी ऑन MOBILE PETROL PUMP। अगर आपको इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, हम इसके ऊपर और डिटेल बनाएंगे और वो डिटेल बना के हम आपको हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर वीडियो अपलोड करके उसकी एक थोड़ी इन्फॉर्मेशन हम आपको दे सकते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, जो भी नए सब्सक्राइबर बन, जो भी नए व्यूअर्स है जो हमें देख रहे हैं, वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट कीजिए आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियोस चाहिए, हम उसके ऊपर वीडियोस बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। जब तक के लिए thank you, good bye, take care.